नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। अब पिछले 24 घंटे में राजधानी patna में रुक रुक कर बारिश हो रही है और काफी झमाझम बारिश दर्ज की जा रही है। बता दें कि मंगलवार से ही तेज रफ्तार में हवाओं का चलना शुरू हो गया था, जिसके बाद से मौसम ने अपना रुख बदल लिया और मौसम का मिजाज बिल्कुल ठंडा हो गया, जिसके बाद लोगों को काफ़ी राहत मिली है। इसके साथ ही राजधानी patna में भी काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है और बता दें कि Bihar के सैंतीस जिलों में लगातार बारिश दर्ज की जा रही है। सिर्फ एक जिला ऐसा है जहां बारिश नहीं हुई है और वो जिला सीतामढ़ी है। बता दें कि मौसम विभाग ने भी यह जानकारी दी है कि अगले 24 घंटे तक मौसम का हाल ऐसा ही बना रहेगा, यानी कई हिस्सों में बारिश होगी, ठंडी हवाएं चलेगी और मौसम का मिजाज ठंडा ही रहेगा। क्या है मौसम का हाल, आइए जानते हैं। मंगलवार से चल रही तेज रफ्तार में हवाएं मौसम को और ठंडा कर रही हैं। मौसम विभाग के मुताबिक 24 घंटे में Bihar के सैंतीस जिलों में बारिश हो रही है। मात्र सीतामढ़ी ऐसा जिला है जहां बारिश नहीं हुई है। patna सहित सत्रह जिले ऐसे हैं जहां औसत से कम बारिश हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले 24 घंटे तक मौसम का हाल यही रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून की ट्रफ रेखा अहमदाबाद, इंदौर, दिशा, औरंगाबाद, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के गोपालपुर होते हुए बंगाल की खाड़ी की तरफ गुजर रही है। Bihar में पूर्वी और दक्षिण पूर्वी हवा का लगातार प्रवाह हो रहा है। इसके साथ ही बंगाल की खाड़ी से नमी युक्त हवा का प्रभाव भी Bihar में हो रहा है। इन सभी मौसमी कारकों के प्रभाव से उत्तर Bihar के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार के कुछ स्थानों पर और दक्षिण Bihar के बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, patna, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया के अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिण पश्चिम Bihar के बक्सर, रोहतास और अरवल में एक दो स्थानों पर भारी बारिश का अनुमान है। दक्षिण Bihar के पश्चिम एवं मध्य भाग में गरज के साथ आकाशीय बिजली को लेकर चेतावनी दी गई है। patna, गया, बेगूसराय सहित Bihar के सभी जिलों में बुधवार की रात में भी बंगाल की खाड़ी से आने वाली नमी के प्रभाव से तीन से उन्नीस एमएम तक बारिश का पूर्वानुमान है। इस दौरान बाईस से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। मौसम विभाग के मुताबिक पिछले दस दिनों से Bihar से शिफ्ट होकर राजस्थान, दिल्ली, यूपी होते हुए छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश होते हुए असम की तरफ जा रही है। हालांकि बंगाल की खाड़ी में गहरे दबाव के का जो क्षेत्र विकसित हुआ है, जो पश्चिम बंगाल से होते हुए झारखंड, Bihar, उत्तर प्रदेश और नेपाल के तराई वाले क्षेत्रों में स्थित है, जिसके बाद नमी धूप के बाद उमस भरी गर्मी का एहसास हो रहा है।
जो संवाहिनी बादल का निर्माण कर रहा है, जिसके प्रभाव से बारिश की बूंदों के साथ गरज और वज्रपात हो रहा है। Bihar के सभी हिस्सों में होने वाली लगातार बारिश की वजह से दिन का पारा दो से आठ डिग्री नीचे आ गया है। इसमें लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। बारिश नहीं होने के कारण से patna के सभी जिलों में गर्मी से लोग परेशान थे। patna में दिन का तापमान एक बजे चौबीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक लगातार हो रही हल्की बारिश से प्रदेश के सभी जिलों में दिन के साथ ही रात के तापमान में भी गिरावट का अनुमान है। बता दें कि राजधानी patna समेत प्रदेश के कई हिस्सों में लगातार बारिश दर्ज की जा रही है और तेज हवाएं भी चल रही है, जिसके कारण मौसम के तापमान में दो से आठ डिग्री सेल्सियस तक गिरावट आई है, जिसके बाद मौसम थोड़ा ठंडा हुआ है। मौसम में ठंडापन आया है और लोगों को उमस भरी गर्मी और बेचैनी से राहत मिली है। ऐसा पूर्वानुमान जताया जा रहा है कि अगले 24 घंटे तक ऐसी ही नमी बनी रहेगी और जिसके प्रभाव से बारिश होती रही। कहीं हल्की से मध्यम तो कहीं तेज गति से बारिश दर्ज की जा सकती है। कई हिस्सों में मौसम विभाग ने वज्रपात और आकाशीय बिजली गिरने का भी अनुमान जताया है, जिसके लिए मौसम विभाग ने चेतावनी भी जारी कर दी गई है। तो अभी के लिए मौसम में बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।